नमस्कार, मैं योगीता परिहार, आपकी हिंदी सिख्षिका आज हम हिंदी व्याकरण से अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का अभ्यास करेंगे तो आईए, शुरू करते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जैसे राम कवीता लिखता है अनेक शब्दों के इस्थान पर हम एक ही शब्द कवी का प्रयोग कर सकते हैं वाक्यांश को संशेप रूप देने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है भाशा में कई शब्दों के इस्थान पर एक ही शब्द बोलकर हम भाशा को प्रभावशाली और आकरशक बनाते हैं परिभाशा ये वे शब्द होते हैं जो वाक्यांश का अर्थ देते हैं यहां पर मैं कुछ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के उधारन दूँगी जिने आपको ध्यान पूर्वक सुनना है और समझना है जिसका जन्म ना हुआ हो अजन्मा जो कभी ना हो सके असंभव प्रतिदिन होने वाला देनिक सौ वर्षों के अवधी शताब्दी गणित का ग्याता गणितअग्य जानने की इक्षा रखने वाला जिग्यासू जो कभी न मरे अमर जो सरलता से मिले सुलब नगर में रहने वाला नागरिक जिसका कोई आधार ना हो निराधार जो बात इस लोकी हो लोकिक जो कभी बुढ़ा ना हो अजर शरण में आया हुआ शरनागत जिसमें धैरियन ना हो अधीर हाथ से लिखा हुआ हस्त लिखित रात में घूमने वाला निशाचर धर्मों में निष्ठा रखने वाला धर्म निष्ठ बुरे चरित्र वाला दुष चरित्र जो देखने योग्य हो दर्शनिय जो बिना वेतन के काम करें अवेतनिक रास्ता दिखाने वाला मार्ग दर्शक जिसके पार देखन जा सके पार दर्शी सो का समूह शतक जो समाचार भेशता हो समवाद दाता जो पहले हुआ हो भूत पूर्व झालाओ जब टर्शक जब लो दिखने जो समाचार जो करें जो अवेतनिक पार भेशता समय कुश। झालाओ जो बिना लोगेतनिक कालाओ जो जो दित्वास समाचार जो पूदित बिना जो भूद आलाओ झाल